जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, बात कर रहे हैं तुला राशि के 22 मार्च से 28 मार्च राशिफल की। आइए जानते हैं ये सप्ताह आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं 22 मार्च को गुरु अपनी राशि परिवर्तन करके मकर राशि में प्रवेश कर जाएँगे और वहीं 25 मार्च से चैत्र नवरात्र शुरू होने वाले हैं। तो आइए जानते हैं तुला राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह कैसा रहेगा। दोस्तों, ये जो सप्ताह है आपके लिए बहुत बड़े बदलाव का समय है, बहुत ही बड़े परिवर्तन का समय है। जो लोग अविवाहित हैं उनके विवाह के प्रस्ताव इस समय आ सकते हैं या फिर उनका विवाह इस सप्ताह तय हो सकता है। पुरानी समस्याएं हल होंगी। कुछ जो बाधित कार्य थे, अवरोधित कार्य थे, वो इस सप्ताह हल होने की पूरी संभावना है। शिक्षा प्रतियोगिता में प्रयत्न तीव्र होगा। बेकार के कार्यों में अपना समय बर्बाद बिल्कुल ना करें और अपने मन को किसी रचनात्मक कार्य में लगाएं। बात करें आयात निर्यात के व्यापार की, तो सप्ताह की शुरुआत में आयात निर्यात से जुड़े व्यापारियों को विशेष लाभ होगा, विशेष सफलता मिलेगी। प्रोफेशनल और व्यापारिक क्षेत्र में अब तक के किए गए संघर्षों के परिणाम स्वरूप आपको इस समय ज़्यादा लाभ मिलेगा। व्यापार करियर की बात करें तो शिक्षा, बैंकिंग, सेल्स या फिर प्रशिक्षण में अच्छी प्रगति, अच्छे लाभ की संभावना बनी हुई है। वर्तमान में आपको अपने आवेग पर, अपने उतावलेपन पर नियंत्रण रखना होगा। बात की जाए प्रेम संबंधों की, तो इस सप्ताह आपका प्रेम संबंध बेहद अच्छा रहेगा। विवाहितों के लिए बेहतर समय है और जो लोग अविवाहित हैं उनके लिए विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं या फिर उनका विवाह भी तय हो सकता है। परिवार में आपकी अन्य लोगों के साथ बातचीत कम हो सकती है, लेकिन आप अपने जीवन साथी के साथ बेहतर पल बिता पाएंगे। बात करें ज्ञान की, शिक्षा की या फिर धन की, तो इस सप्ताह आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी शुरुआत होगी। आपकी आय के मौजूदा स्रोतों से पैसे आने के साथ आप आवश्यक खर्चों को पूरा कर पाएंगे। निवेश संबंधी योजना में आंख मूंद कर आगे बढ़ने से बचने की सलाह हम आपको देते हैं। इसके साथ ही विद्यार्थियों को अभ्यास में रुचि लगेगी। साथ ही अध्ययन में दोस्तों का सहयोग भी आपको मिलेगा, जिससे आपका जोश बढ़ेगा, जिससे आप प्रेरित होंगे। प्रतियोगी और प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहे जातों के लिए काफ़ी अच्छा समय है। बात की जाए स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य समस्याओं की बात करें तो खास कर कमर में दर्द, दांत में दर्द या फिर कब्ज जैसी समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं। जो लोग जोखिम भरे या ज़्यादा परिश्रम करने वाले हैं उनको इस समय सावधान रहने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।